नमस्कार, TV9 Bharatvarsh के विशेष शो वोट का कोर्ट नेताजी हाजिर हो में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आज हम बैरकपुर में हैं और इस शो में हम तमाम बड़े-बड़े नेताओं को बुला रहे हैं, उन पर लगे आरोपों से उन पर सवाल पूछ रहे हैं, उनकी दलीलें सुन रहे हैं। और आज यहां पर हमारे साथ बीजेपी के सांसद, नाम कहने की जरूरत नहीं है, अर्जुन सिंह अपने लगे आरोपों का जवाब देंगे, जो जो उनके ऊपर आरोप लग रहे हैं। तो आपका स्वागत है अर्जुन सिंह जी। बहुत सारे आपके ऊपर, आपकी पार्टी के ऊपर आरोप लगे हैं, कई तरीके के सवाल खड़े हो रहे हैं, तो वोट का कोर्ट में एक एक करके उन आरोपों का जवाब लिया जाएगा। और इन आरोपों का जवाब लेने के लिए मेरे साथ में शेष नारायण सिंह जी भी हैं और उनके साथ गौतम लहरी जी भी हैं। लेकिन सवालों का सिलसिला, आरोपों का सिलसिला वोट के कोर्ट में शुरू करें उससे पहले चार चरण के मतदान के बाद अभी क्या नजर आ रहा है आपको?
सबसे पहले सबको नमस्कार। चार चरण के चुनाव के बाद ये साबित हो चुका है कि बंगाल में भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनने जा रही है, क्योंकि हम 131 सीटों के चुनाव जो हुए हैं उसमें हम सेंचुरी के पार अभी पहुंच चुके हैं और आने वाला जो चार चरण है जिसमें दो चरण में निश्चित रूप से हम मैजिक फिगर में पहुंचेंगे और दो चरण जो बाकी रहेगा उसमें हमें बोनस मिलेगा जो हमें 200 के पार ले जाएगा।
200 का आंकड़ा आप मान के चल रहे हैं पार हो जाएगा। 200 के आंकड़े को आप मान के चल रहे हैं कि पार हो जाएगा।
निश्चित रूप से 200 के आंकड़े हम पार करेंगे। अ, बहुत गलत नहीं होगा तो बहुत अच्छे ढंग से पार करेंगे। जिस तरह का माहौल बना है और जिस तरह से मुख्यमंत्री जी में घबराहट है, विदाई मुख्यमंत्री जी में, ये साबित करता है चुनाव। चूँकि मैं बहुत दिनों से चुनाव राजनीति से जुड़ा हुआ हूँ और बंगाल की राजनीति से जुड़ा हुआ, इसलिए जो दिखाई दे रहा है वो मैं आपको बता रहा हूँ।
जो दिखाई दे रहा है। चलिए अब सवालों का, आरोपों का सिलसिला शुरू करते हैं और मैं पहला सवाल बहुत सीधे-सीधे आपसे पूछूंगा। ऐसा क्यों है कि वोट का कोर्ट में लोगों की तरफ से आरोप लगाए जाते हैं कि अर्जुन सिंह एक बाहुबली नेता है, क्यों कहा जाता है?
देखिए, आप बंगाल से शायद जुड़े हुए नहीं हैं। बंगाल का 34 साल का शासन और 10 साल का शासन, 34 साल कम्युनिस्ट का शासन था और उनका अत्याचार, 10 साल में 8 साल हम तृणमूल में रहे हैं, 2 साल से छोड़ने के बाद उसका अत्याचार। ये अगर अत्याचार का आप सहते हैं तो आप एक कमज़ोर नेता साबित होते हैं। अगर आप अत्याचार का विरोध करते हैं, प्रतिवाद करते हैं, उसके लिए लड़ाई लड़ते हैं, किसी जुल्म, किसी पर जुल्म होता है उसके पीछे खड़े होते हैं, तो आपको कोई ना कोई तगमा मिल ही जाएगा। कोई बाहुबली कह देगा, कोई कुछ कह देगा, तो इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। बैरकपुर की जनता मुझे समझती है, बंगाल की जनता भी मुझे समझती है। जहाँ भी कोई तकलीफ में आता है तो एक बार मुझे ज़रूर याद करता है, चाहे रात को 2 बजे हो या सुबह 4 बजे हो।
पर आप ये मानते हैं कि अभी तक पश्चिम बंगाल में जिस तरीके की सियासत चली उसमें बाहुबली होना आपकी ज़रूरत भी है और मजबूरी भी?
देखिए, इसको आप बाहुबली कह रहे हैं तो कहिए, मुझे उसको कोई आपत्ति नहीं है, लेकिन अगर किसी का मदद करने को बाहुबली का आख्या दिया जाता है तो ये मैं कहूँगा कि बंगाल की राजनीति के लिए दुर्भाग्य की बात है, क्योंकि बंगाल में जिस तरह से जुल्म होता है लोग देखते हैं, देखकर भी प्रतिवाद नहीं कर पाते हैं, क्योंकि यहाँ दो तरफा हमला होता है। एक तो कानून को कब्जे में कर लिया गया है, यहाँ यहाँ के पुलिस प्रशासन सरकारी पार्टी के कब्जे में रहती है, और दूसरे जो क्रिमिनल होते हैं वो सरकारी पार्टी में अपने आप चले जाते हैं। तो ये दो तरफा मार झेलना पड़ता है साधारण लोगों को। तो इसके लिए जो लड़ता है उसको कुछ न कुछ तगमा मिल ही जाता है।
फिक्र आपकी, सोमवार से शुक्रवार रात 9 बजे सिर्फ TV9 Bharatvarsh पर।